लेकिन आज गुजिया बनाते हैं लेकिन आज गुजिया बनाने का तरिका बिलकुल अलग है आप चाहें तो इसमें बहुत सारे variation कर सकते हैं तो चलिए इस रसिरी घुजिया को बनाना शिरू करते हैं यहां मुझे चाहिए एक कप सूजी सूजी मैंने बारीक वाली ली है वैसे आपके पास मोटी भी हो तो चलेगा क्योंकि हमें इसे बाद में grind ही करना है तो यहां पर मैं आपको सूजी दिखा रही हूँ कि यह बहुत बारीक है उसके बाद भी मैं उसे grind जरूर करूँगी तो यहां पर मैं उसे grind भी कर लेती हूँ यह देखिए मैंने सूजी को अच्छे से grind कर लिया है अब हम चलते हैं इसके आगे के process में एक बरतन में मैंने इस सूजी को पूरा डाल दिया है अब यहां पर मैं एक कप ही दूद ले रही हूँ एक कप सूजी थी न तो एक कप ही मैं दूद ले रही हूँ और उसे धीरे-धीरे मैं mix कर रही हूँ एक lump free batter हम बनाएंगे लेकिन याद रहे दूद आपको धीरे-धीरे mix करना है इस तरीके से एक lump free batter बनाके हम इस तरीके से हम इसे 10-15 मिनिट के लिए rest देंगे अब बारी आती है इस मज़ेदार सी गुजिया में हमें बहुत सारी 24 मिल जाती है जैसे कि हम चाहें तो इसे बिना चाशनी में डुबोई को भी बना सकते है आपको मन कर रहा है तो इसमें चाशनी वाला भी बना सकते है तो अगर हम ये चाशनी वाला बनाना है तो उसके लिए हम एक कप चीनी ले लेते और इसी में मैं एक कप पानी भी डाल देती हूं दोनों को हम चीनी को और पानी को धीमी आज पे इसका घोल तयार करेंगे और इसमें डालेंगे हम एक छोटा चमच, इलाइची पाउडर और कुछ केसर के पत्तियों को हमें ये चाशनी चिपचिपी चाशनी चाहिए जैसे कि हम लोग गुलाब जमुन की चाशनी बनाते हैं चीनी क्योंकि साफ होती है तो मैं कभी भी इसका मैल नहीं हटाती वैसे अगर कभी आप क्या चीनी खराब हो तो आप पहले चीनी को और पानी को घुलने दिया कीजे उसमें दो-तीन चमच, दूद डाल दिया कीजे उसके बाद उसकी मैल उपर से बाहर निकल आती है उसे निकालने के बाद ही आप को केसर और इलाइची डालनी है ये देखे चिपचिपी चाशनी जैसे की गुलाब जामुन की होती है बस वैसी ही चाहिए अब बारी आती है इस गुचिया के लिए हमें फिलिंग बनानी है फिलिंग के लिए आप मावा वगर यूज कर सकते हो पर मैं जो आपको तरीका बता रहे हूँ वो आपको बहत पसंद आएगा एक कप ले लिया मैंने नारियल का बुरादा जिसे डेसिक्रिटेट कोकोनट भी कहते हैं और हम इसके बदले गोले को भी किसके ले सकते हैं जो सूखा गोला होता है ने ड्राइफरूट वाली दुकानों पर मिलता है ये भी ड्राइफरूट की दुकानों पर भी मिलता है मतलब उसे हम कस के भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर मेरे पास दूद है जो की आधा कप है लेकिन यूज समझेए मैंने डेट कप दूद को उबाल उबाल के आधा कप कर दिया है मिल्कमेट की तरह नहीं है लेकिन काफी उबला है कि हम कुलफी वगर के लिए दूद बनाते रहते हैं बस वही दूद है और मीठा भी है इससे होगा यह जो फिलिंग बनेगी बहुत स्वाधिस्ट बनेगी आप चाहें तो नॉमल दूद भी डाल सकते हो कोई इश्यू नहीं है अब यहाँ पर एक पैन लेते हैं उसमें एक चमच घी डालते हैं उसमें इस नारियल के बुरादे को थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं जिससे उसकी खुश्बू आएगी और उसका स्वाध भी बहुत बढ़ेगा धीमी आज पर इस नारियल के बुरादे को थोड़ा सा भूनने के बाद हम वही वाला दूद डालेंगे जो की गाड़ा है यहाँ देखिए मैं दिखाओंगे आपको कितना लगा है आदा कप पूरा नहीं लगा है वन फोर्थ कप भी डाला है मैंने अभी मतलब देखा आपने गाड़ा किया हुआ हम अगर एक कप भी दूद ले लेंगे न तो उसको हम गाड़ा करके इसमें डाल सकते हैं बहुत कम दूद लगा है ऐसा करने से उस फिलिंग में स्वात कई गुना जादा बढ़ेगा बाकी 24 आपकी है नॉर्मल दूद डाल दीजी एक चमच दूद की मलाई डाल दीजी ये सब तो हम घर में करते ही रहते हैं मिल्क पाउडर हो तो हो डाल दीजी वादक कुछ ना कुछ हम अपने इसाब से कर सके ड्राइफ रूट भी जो आपको मन पसंदों वो डाल दीजी मैंने इसमें इलाइची पाउडर इस नील नहीं डाला है क्योंकि चाशनी में इक पुकुनट का फ्लेवर है वहां मैं इलाइची का पाउडर डालके उसे डिस्टरब नहीं करना चाथा चाशनी भी अमार यह देखिए ऐसा है गाडा है तो अभी हमी करना क्या होगा इसको एक बार ग्राइड दुबारा भी करना है यह देखिए उसी मिक्सी के जार में आप एक बार डाल दीजे और एक बार चर्ण कर देंगे तो यह स्मूथ बैटर बनेगा आपके जो पैनकेक बनेगे बहुत ही की जरुवत पड़ी क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी मुझे ऐसी वाली चाहिए यहां मैंने एक पिंच डाल दिया है नमक आप देख रहे हैं वन फोर्थ टी स्पून बेकिंग सोडा डाला है बिल्कुल भी इससे ज्यादा लालच न करें वन फोर्थ टी स्पून बिल्कुल इस तरीके से अब हमें कवर करना होगा मीडियम फ्लेम पर इसे पकाना जैसे कि उपर से ड्राय हो जाए आप निकाल लीजे हलका सा आभी उपर गीला दिख रहा न ये गीला जो है ये सूखना चाहिए क्योंकि हमें दूसरी तरफ से इसे पकाना नहीं है ये देखिए ये प दाजा लगेगा कि करेक्ट हमें कैसी आंच चाहिए ये जूम करके मैं आपको दिखा रही हो मैं को कितना बड़ा पैनकेक चाहिए और मैंने एक छोटी कर्ची डाली है और फ्लेम मेरे को मीडियम चाहिए अब इभी गीला है न ये गीला पन जो है इसका सूखना चाहिए त आप बड़े तवई पर बना रहे हो तो दो दो तीन तीन एकी टाइम में आप बना सकते हो बस उसे ढखिये जरूर और बढ़िया बनाईए एक और ट्रिक आपको बताते हो जैसे कि मैंने पहली बार आपको घी लगाती हो दिखा था बाद में घी नहीं लगाना है क्योंकि नौन स्टिक पैन है शुरू में लगाना है और मैं बाद में आपको ये भी बताऊंगी कि मैं पीछे से दिखाऊंगी कि मैं कितना पका रही हूं मैदे की गुजिया में मैं आपको बहुत बड़ा चेंज बता रही हूं वो ये होता है कि मैदे की जब भी हम गुजिया बना हमें क्या करना है बस डाल के और फटा-फट से वो क्रिस्पी हो जाएगी बहुत ज़ादा हमारा ओइल नहीं लेगी तो ये बहुत ही बड़ा चेंज है इस गुजिया के अंदर अब देखिए मैंने टॉविल के अंदर रखाया तो ये बहुत ही नरम और मुलायम बने पड़े सारे पैनकेक देखिए मैंने कैसे बनाए एक साइड हलका गोल्टन कलर और एक साइड बिल्कुल वाइट कलर अब ये जो दूद था ना अमारे पस कुल्फी वाला वो ये गाड़ा किया हुआ दूद सादा भी ले सकते हो वो साइडों से आपको लगाना बेहत जरूरी है ए आपके पास साचा है और फटा-फट काम करना है तो उसमें भी आपको दूद या पानी लगाना है च्वाइज आपके है आपको हाथ से बनाना या वैसे बना रहे फिलिंग रखिए और इसी जोर से आप उसके प्रैस करके गुजिया बना लीजिए उपर का अगर कुछ मिश साइट से ज़्यादा दिख रहा है तो उसे भी आप निकाल सकते यह देखिए यह आपकी गुजिया बनकर त्यार हो गई है अब इस गुजिया के अनोके फायदे तो आपने पहले देखी लिए एक और फायदा देती हूं आपको इनकेस आपको फ्राय करना ही नहीं है तो य मैं आपको एक और तरीका बताऊंगी जो कि अभी यह देखिए सारी गुजिया को मैंने इस तरीके से पैक कर लिया है अब चलते हैं पैन में ऑईल डालते हैं ऑईल अच्छे से गरम होग और क्योंकि यह कच्छा भी नहीं है तो हमें ना मीडियम फ्लेम पे नहीं फ्राय कर और बिल्कुल भी ने ये खुलेंगी ये मेरी गरंटी है पर आपको भी ये ध्यान रखना होगा उसे पैक अच्छे से करना होगा ना फटेगी ना बिखरेगी ना ही कोई प्राबलम देगी ये जैसे ही गोल्डन कलर की हो जाएं आप चाशनी में डालते जाएं है ना होली पे कौन-कौन सी रेसिपी बनाने का मन कर रहा है ये भी मुझे बताएं मैं बहुत सारी लिंक आपको जो पहले भी बना चुकी हो रेसिपी उनकी दे दोंगी आप जरूर चेक कीजिए और मुझे मेरे कई वी और्स मुझे कहते हैं आप रमजान के लिए रेसिपी बना का जाएए ना जो जो रेसिपी में बनाते हूं आप रमजान करते हो तो रमजान की वरत्त में बना छेथ कीजिए और घॉली कर रहा हो तो आपका घुलाब जामौन बन कर तियार हुआ है आपको पता हे हैाना सूजी कितनी सॉफ्ट होती है और वो पैंकेक तो इतना सॉफ्ट था मतलब अगर आप बनाओगे ना तो बच्चे यूँ ही खाएंगे पर हाँ अगर यूँ ही खाने है तो उसमें एक चमच चीनी जरूर डाल देना मैंने उसमें चीनी नहीं डाली थी आप इसी होई एक चमच गोल में चीनी डाल दोगे या साधी भी चीनी डालोगे क्योंकि हमने तो वैसे भी उस गोल को ग्राइन किया था तो आपके ना मीठे भी बनेंगे वो पैंकेक मैंने उना मीठा नहीं किया था ट्राइफूर्ट की कतरन से सजाएए इस गोली इस तरीके की गुजिया बनाईए कि मजाई आ जाए तो देखाना आपने बिना मावे आपने बहुत बढ़िया गुजिया बना कर रख दिये हैं अब आप इसे लंबा चलाईए और इंच्वाई कीजिये और हाँ जैसे ही आप रैसे भी देख रहे हो मुझे कॉमेंट करना विलकों न पुरे और हाँ चैनल पर अगर नहें आएं अब भी तख सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिये इस पैमिली के मेंबर बन जाएए वो भी टोटल फ्री में